बुनियाद लेवल 2 पे करके हम 3 पार्ट ने बच्छों 25 कॉस्टिन्स सॉल्व कर चुके हैं आज हम पार्ट 4 से स्टार्ट करेंगे कॉस्टिन नम्बर 26 से क्योंकि बच्छों मेरा नेम जो मुट्टिक दो हुई है कि आपको कॉस्टिन्स समझ आए स्टार्ट करेंगे कॉस्टिन्स से स्टार्ट कर लिए आज हम कॉस्टिन्स नम्बर 26 जो है वह आपका कॉस्टिन्स नम्बर 26 जो है बच्छों मेरा आपका एक संख्या में दो अंख होते हैं जिनका जोड बारा है यादि कि दो अंख है इसमें इनका जोड क्या है बारा माल बेते हैं एक्स और वाई दो अंख हैं तो संख्या क्या बनेगी से संख्या जो है हमादी बन जाएगी दस एक्स प्लस य आगे कह रहा है यदि संख्या में अठारा जोड दिया जाए तो इसके अंख उलट जाते हैं यदि संख्या में अठारा जोड दिया जाए तो इसके सम उलट जाते हैं यानि दस वाई प्लस एक्स हो जाए गई हम उलट गए इधर से वाई इधर एक्स से लगे इधर वाई आगे तो इस दो समीतरन हमारे पास मिल गई हमें इनको हम उलट कर लेते हैं एक्स और वाई को इस साइभ लाईंगे तो अधारा नों को जाए आगे आपकी पास आवी x minus y बराबर minus 2 एक समी करन हमारे पास पहेंटे से ही है x plus y बराबर 2 प्लस और minus थे या आगे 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 पास 2x बराबर 10 तो x आगे रहें है से आपका 10 बटा 2 यानकी 5 x कितना आगे हमारे पास 5 और यहीं से हम y ने काल देंगे किसी की समी करन में आप इसको रख सकते हैं y यह आपका 12 minus x यानकी 12 minus 5 तो सम तो हमारे जो संख्या है वो क्या बन जाएगी सताफ 57 जो कि आपका option number c तो यह question बहुत easy था आपके लिए कि आप options में ही देख सकते हैं आपके जो options दिये हैं वहीं किसी भी संख्या में अमगों का जोड़ माना नहीं है लेकिन इसको करने का करिश्टा दीन है तो यह आपके एक्जाम के point of view से भी आपके लिए प्रवान आपके साथ अल्रेडी शेयर कर चुक्ता आप उसमें इसको देखनें मंदार, शिवकू और पवन खुष्चन अंप्राग्या का सप्राइस पवन और चंदर की उम्रेड़ की उम्रेड़ की उम्रेड़ में जोकी क्रम में नहीं हैं पर्म में इनके नाम लिख रहते हैं पर्स्क्रेड़ कुप मंदा और चंदर जब भी पुछा जाता है वे अपनी उम्र के बारे में जूठ दोलते हैं लेकिन दूचरे की उम्र के बारे में सच कोलते हैं उनकी तीन स्टेटमेंट्स दीनी हैं और आप से पुछा है कि चंदर की एज या उम्र कितनी है पहली स्टेटमेंट के महपवन कहता कि मेरी उम्र 32 साल है तो वह नहीं है तो पहले ही बता दे कि वह उम्र के बारे में सही नहीं बता मंदार की उम्र 35 साल नहीं है इसकी उमर के लारे में उसरी बोल रहा है कि ये 35 साल का नहीं है शिव को कहते हैं कि मेरी उमर 29 साल नहीं है यानिकी 29 साल है और मंदार की उमर 10 सौरी पावन की उमर के साल नहीं है तो इसका भी नहीं है तीसरी स्केटमेंट मंदार कहते हैं कि मेरी उमर 32 साल है यानि 32 नहीं तो 32 इसकी भी नहीं है इसकी भी नहीं तो बचा क्या हमारे पास चंदर की उमर कितने जाएगी 32 वर्ष यही आपसे पुछा है और यह आपका ऑप्शन में जाएगा रुच्छों एफ कुछ लॉजिकल र नेक्स्ट कुश्चन है कुश्चन नमबर 28 क्या है इसमें लिखी राजा अपने घर से निकलता है और 10 फीट फूर्ण की ओर चलता है मांगे लिए जहां से उसमें चलना शुरू किया और 10 फीट हो है जो फूर्ण दिशा में चलता है फिर दाएं मुरता है और 3 फीट चलता है तो फिर उसके बाद वो इस दिशा में मुर रहा है और 3 फीट चल रहा है उसके बाद फिर से दाएं मुरता है और 14 फीट चलता है तो यह तीन फीट चलता है और उसके बाद फिर से दाएं मुड़ता है और शौदा फीट चलता है यानि कि यह पूरी दूरी जो है कितनी है शौदा अब वह अपने घर से कितनी दूर है तो उसका स्टार्टिंग पॉइंट यह था यहानि कि घर जो है उसका हमने यह दूरी बतानी है यह यह निकाल ने कि वह अपने घर से इतना दूर है यह दूरी को हो गई दस यह बची विशेच दूरी हो गई चार क्यों यह पूरी कितनी है 14 और यह दूरी कितनी है तीन यहां पर हम देख चुके हैं तो हमने यह वागी दूरी है अगर हम इसको A, B, C मार्क कर दें तो हमने A, C निका दनी है तो यह यहां पर आप पाइधा दूरस थिवार उड़ा कर इसको बहुत एजी भी कर चकते हैं A, C बराबर हो जाएगा बच्चों A, B का स्क्वेर प्लस B, C का स्क्वेर B, C आपका 3 का स्क्वेर प्लस 4 का स्क्वेर यह वाजाएगा आपका 9 प्लस 16 बराबर अंदरूट 25 यह की 5 के बराबर बता है, यह की 5 फीट दूर पे वो है ने धर से और पेपर में आपका उप्शन नमबर जो ठीक है बच्चों वो है, उप्शन नमबर B लेक्स्ट कुश्चन है, मैं और मेरा दोस्त सौ मीटर की दूरी पर स्थित हैं, दो लोगों की बात हो नहीं हाँ पर, यह के बीच में आपका से दूरी जो है, उप्शों है, सौ मीटर लेक्स नमबर जो है, साथ साथ आप फिलर क्यों कर दें, इससे कि आपको इजी हो जाए, यह दी आपको एक बी है, और इनके बीच की दूरी, कुल दूरी जो है, वो सौ मीटर है, सिर्फ दो स्थानों से एक साथ, एक दूसरे की वह चल पर, यानि यह तो इस दिशा में चल है, और भी इस दिशा में, 30 मीटर चलने के बाद, मेरा मूत्र बाम मूदा है, तो यहां से कितना 30 मीटर चला घो, महलतो इस पॉंट के आपकर हमारी बुल्यों 13 मीटर और इस अने मूद जाता है, लेफ्ट साइड में मूद रहे है, और 10 मीटर चलता है, एक बिच का ज़ा दस मीटर, फिर दाएं मूरता है और दीस मीटर चलता है, फिर इस तरफ मूरा और कितना चलता है, दीस मीटर, फिर दाएं मूर जाता है और उस सड़क पर वापस आ जाता है, जिससे चलना प्रारम किया, यानि फिर यहां पर वापस आ गया, और यहां से चलना प्रारम करता है यदि हम उसी गती से चलते हैं तो हमारे तो इस समय हमारे बीच कितनी दूरी होगा अगर आप पूरे फ्रेशन को एक पार में बाढ़ेंगे तो तब निकालने में पिज़ाए आप साथ साथ इसकी फीगर बनाते जाएं तो ये सेम स्पीड से चल रहे हैं और बी ए जो है ये सीधहा चल रहा है हम इन दौनों के दूरी है तो देखे ऐ द्वारब कुल तय दूरी कितनी हैं तीस मीटर चल आइ प्लस दस मीटर उपर कितर है फिर इदर 20 मीटर है तो यह हो गया फिर 40 और 60 और फिर 10 मीटर इधर आया यानि कि कुल दूरी हो गई 70 मीटर और उसी दौरान जो है वैसे एकी दूरी इतनी है ज़र हम सीधी इसी सड़क पे देखें 30 और 20 पचास तो वैसे जो तै की गई इसकी दूरी हो गया है पचास यह बिंदू क्या दिखा लिए 50 मीटर और बी भी उसी दौरान कितना चलिया लेकिन 70 तो बी जो इस बिंदू पर पहुंच लिया सतर मीटर पर नेक्स्ट कोश्चन है बच्चों कोश्चन नमबर 29 29 मैं और मेरा मेत्र 100 मीटर की दूरी पर स्थेत दो स्थानों से एक साथ एक दूसरे की और चलते हैं यह दो पॉइंट समचों इनके बीच में दूरी है 100 मीटर 30 मीटर चलने के बाद यानि इस पॉइंट को इसको भी मानने और 30 मीटर चलने के बाद अगर यह पॉइंट मारा होगा 30 मीटर चलने के बाद मेरा मित्र बाएं मुड़ता है और 10 मीटर चलता है यानि इस साइड मुड़ा और दस मीटर चलता है फिर दाएं मुड़ता है और दीस मीटर चलता है फिर इस तरफ मुड़ा और दीस मीटर चलता है और फिर दाएं मुड़ता है और वापस उसी सड़क पर आता है जिस पर हमने चलना शुरू किया था यानि फिर वापस इसी दि से चलते हैं तो हमारे बीच इस समय कितनी दूरी होगी हमने यह बताना है तो यह फिगर बन लिए आपके पास अब एक बारा जो टै की गई कुल दूरी है वो कितनी है प्रिवे, वो लिए 10, प्लस 20, प्लस इधर से भी 10, 14, 30, 70, 70 मेटर तो B नेजी उस दोरी कितनी दूरी तै करी 70 मेटर यानि B इस बिन्दू तक पहुंच गया और A जो है इस बिंदू पर है यानि कि यह दूरी कितनी है 50 तो उनके बीच की दूरी जो है वो कितनी हो जाएगी 70 माइनस 50 यानि 20 मीटर जो कि आपका कोश्चन पर में कोश्चन नमबर है बचो बी इसके पाद हम नेक्स्ट कोश्चन करेंगे कोश्चन नमबर है हमारा 30 कुश्चन नमबर प्रीज कोश्चन कोश्चन नमबर है बच्चो तो इनको आपको बहुत ध्यान से पढ़ना है इसमें A, B, C को एक एसाइनमेंट पुरा करने लिए 506 पेज टाइप करने हैं कितने पेज हैं 506 A, एक एक प्रिष्ट को 506 पेज उनको टाइप करने हैं अभी है कि एक प्रिष्ट को बारा मिनट में टाइप बारा मिनट में A जो है वो बारा मिनट लेता है एक पेज को टाइप करने में B जो है 15 मिनट लेता है और C जो है 24 मिनट लेता है यदि वे कारे को तीन भागों में विभाजित करते हैं टाकि वे टीनं टाइप किन में समान समये चीज औरने में विग लागों तो W को कितने प्रिष्टों को टाइप करना चाहिए थो सब से पहने तो हम निकाल लेता है lighter कि वह एक पेज को टाइप अनक करने में जितैं कि även लेए तो तीनों का उकठा हम निकाल लेते हैं कि कितनी उनकी स्पीड आली है जैसे उनका आपस का रेश्यो क्या बन जाएगा एक बटा बारा उन पार एक बटा फंदरा और एक बटा चौबिस इसको हाँ को मीं ढांनी DO loro कि टांने डियरो के को अली आका नार्ख निक्तिन जाने इसको प्रो से दाएं कैल में एतॊ-था निवा १ा रण फंदरा चौबिस चार इक लाग चार तीन शोगर बार्लप और आपसी नाली है को यह सांगे हैं हमें कॉमन और यह जाईरापका इन दस यह जाएगा आट और यह जाएगा पांच यानि इनके बीच में अनुपाद है दस अनुपाद आट अनुपाद पांच एक मिनट में कुल यह कितने पेज टाइप कर रहे हैं यह देख दिजिए आप 10 प्लस 8 प्लस 5 यालिकि कुल फेज तीनों द्वारा जो टाइप किये कितने हैं एक मिनट की बात करते हैं कुल फेज एक मिनट में तीस और द्वारा टाइप किये लिए पेज कितने हैं आट कुल पेज बुक जो इकठे टाइप कर दो हम देख लेते हैं कुल पेज जो टाइप करेगा वह बीच कितने करेगा आठ बटा तेइस हुना में कुल पेज है हमारे पांसो छे कर जाएगा एक पे तेइस दुन च्यालेज पाइस है कि यानि कुल पेज जो है उसके प्यारा जो टाइप किया गया जो कितने है एक सो छीएकतर और आपका उप्शन नमबर बी यहां पर आपका उप्शन है उप्शन नमबर बी तो अब तक बच्चों हमने इस पर के थर्टी कोश्चन को पूरी डीटेवल में सॉल्व कर लिया है मुझे उमीद है कि आपको समझ आ रहे होंगे कि किस तरह से हमने इस प्रकार के प्रशनों को हल करना होता है बच्चे वे जो 20 कोश्चन है उनको भी हम इसी तरह सॉल्व करते रहेंगे और इस पेपर को भी कम्प्रीट करेंगे लेकिन हमारा जो मकसद है अभी आपसे फेट्थ क्लास में ताकि आप आगे भी जाके जब इस तरह के प्रशनों का सामना करें तो उनको आप हर कर सकें कि कॉम्पिटिटिव पेपर्स का टाइम है अब हर चीज के आपको कॉम्पिटिशन के पेपर में बैठना है और आपको इस तरह के प्रेशन बार बार मुलें देख वीडियो को बहुत ध्यान से देखें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें सो लाइक करें और सब् थैंक यू